नमस्ते, मेरा नाम Laxmi Majagahe है। आज हम लोग जानेंगे किचन के ऐसे छोटे छोटे tips and tricks जिसे फॉलो करके आप अपने घर को, अपने किचन को बहुत ही अच्छा और बेहतरीन बना सकते हैं। और मैं आपको बताऊँ, ये kitchen tips को अगर आप फॉलो करेंगे ना तो आप अपने पैसे भी बचा सकते हैं, जो कि हमारे लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो चलिए जानते हैं कौन से है वो टिप्स।
सबसे पहले tips and tricks है हमारे इस तरह से बॉटलों को लेकर। इस तरह से घर में हमारे बॉटलें रहते हैं और ये बॉटल को हम लोग क्या करते हैं, फेंक देते हैं। लेकिन आप ये बॉटल का भी इस्तेमाल जो है वो कर सकते हैं। तो करना क्या है, सबसे पहले तो मैं ये एक बॉटल ली हूँ, आप चाहे तो कोई भी बॉटल ले सकते हैं। तो मैंने ये इस तरह से बॉटल ली हूँ, पानी का बॉटल। उसके बाद में इसके जो भी है बाहर के वो निकाल लिए हैं, मतलब जो भी चीज़ स्टिकर वगैरह रहता है वो निकाल लिए हैं। उसके बाद में क्या करें हैं, उसके ढक्कन निकाले हैं। उसके बाद में गैस को मतलब ऑन किए हैं और चाकू की सहायता से इसको क्या करेंगे हम लोग, गैस की मतलब कि चाकू को गर्म करके कट कर लेंगे। तो ये मैंने कट कर ली हूँ। उसके बाद में क्या करेंगे, इसमें छेद कर लेंगे। तो छेद करने के लिए मैंने एक और चीज़ को गर्म की हूँ, जिससे कि हम छेद जो है वो आसानी से कर सके। तो इस तरह से मोटे मोटे छेद कर लेना है, बहुत बारीक बारीक छेद नहीं करना है, आप चाहे तो थोड़ा मोटे मोटे ही करें। तो ये मैंने छेद कर ली हूँ। बॉटल के जो ढक्कन है, मतलब कि ऊपर का जो पोर्शन है उसमें मैंने छेद कर ली हूँ। उसके बाद में ढक्कन को भी इस तरह से क्या कर ले, अच्छी तरह से छेद कर ले। और उसके बाद में आप देख सकते हैं मैंने बॉटल के ढक्कन लगाई और इसको आप क्या करें, उल्टा रखें, देखिए इस तरह से। उसके बाद में मैं आपको बताऊंगी कि इसका आप इस्तेमाल कैसे कर सकते हैं। अक्सर हम लोग जब हमारे घर में बर्तन रहता है तो बर्तन क्या होता है, बर्तन के जो खरकटे रहते हैं वो अगर हम ऐसे ही डालेंगे हमारे सिंक में तो क्या होगी, सिंक ब्लॉक हो जाती है। लेकिन आप ये बॉटल के इस्तेमाल करने से आपके जो सिंक है वो ब्लॉक कभी भी नहीं होंगे। तो करना क्या है, ये जो खरकटे बर्तन के जो पानी है, जो खरकटे रहता है, तो वो पानी को क्या करें, इस तरह से आप ये बॉटल में भर दे। तो बॉटल में क्या होगा कि जो भी खरकटा है वो बाहर हो जाएगी और पानी जो है वो नीचे चला जाएगा। तो इस तरह से आप ये जो बॉटल है उसका भी इस्तेमाल कर सकते हैं। उसके बाद में आप अपने बर्तन घसे जैसे नॉर्मली घसते हैं तो आप देखोगे कि आपके जो बॉटल है वो भी एकदम काम में आ गया है। और ये जो पानी है इसको आप फेंक भी सकते हैं और ये जो खरकटा है इसको आप डस्टबिन में डाल दें। तो इस तरह से आप इसका इस्तेमाल जो है वो कर सकते हैं। उसके बाद में इसको धोकर और इसका आप दूसरा दूसरे चीज़ों में भी इस्तेमाल कर सकते हैं। जैसे कि हमारे घर में क्या रहता है, छोटे छोटे चम्मच रहती है, टेबल स्पून, तो टेबल स्पून स्पून भी क्या करते हैं, इधर उधर मतलब कि रह जाता है। तो आप क्या कर सकते हैं, स्पून को भी घस कर इनको इस तरह से रख सकते हैं। तो इससे क्या होगी कि आपके स्पून स्पून दिख दिखेगी भी और ऊपर से इसका जो भी पानी रहेगा वो नीचे चली जाएगी और आपके जो स्पून रखने का एक जगह भी बन जाएगा। तो इस तरह से आप ये बॉटल का इस्तेमाल जो है वो कर सकते हैं। नेक्स्ट हमारे tips and tricks है, इस तरह से हमारे घर में आटे का बैग तो रहता ही है, नॉर्मली हम लोग आटा लाते हैं और ये बैग को क्या करते हैं हम लोग ऐसे ही फेंक देते हैं। लेकिन आप ये बैग का भी इस्तेमाल जो है वो कर सकते हैं क्योंकि ये काफ़ी मोटा रहता है।
तो बहुत ही आसानी से आप इस्तेमाल कर सकते हैं। तो करना क्या है, हमारे जो कचरे रहते हैं, जहाँ हम लोग बर्तन घसते हैं, बर्तन घसने के साइड में बहुत सारे कचरे रहते हैं, या फिर कोई क्या करता है इसमें छोटे से डस्टबिन भी रखता है, लेकिन मैं क्या करती हूँ, नॉर्मली आटा के जो बैग है इसको मैं इसमें रख देती हूँ और इसमें कचरे डालते जाते हैं। जब ये बैग भर गई तब आप क्या करें, इसको ऐसे ही फेंक दे, मतलब आपको एक अलग पॉलीथीन डालने की ज़रूरत नहीं, कुछ भी करने की ज़रूरत नहीं। और आप ये आटे की जो बैग है उसका भी इस्तेमाल जो है वो आसानी से कर सकते हैं। तो मैं क्या करती हूँ, जितने भी मेरे किचन में कचरे वगैरह रहते हैं मैं सब इसमें डाल देती हूँ। ये तो दिखने में भी अच्छा दिखता है और अच्छा भी रहता है। नेक्स्ट हमारे tips and tricks है चावलों को लेकर। अक्सर क्या होता है, चावलों में ना कीड़े लगने लगते हैं, मतलब वो छोटे छोटे कीड़े नहीं क्या काले वाले वो लगते हैं, या फिर वो बड़े वाले भी कीड़े लगते हैं सफ़ेद वाले। तो क्या करना है भाई, हमारे चावल में कीड़े नहीं लगना चाहिए, उसके लिए एक बहुत ही सिंपल तरीका है। करना क्या है, नॉर्मली हमारे पास में हल्दी तो रहता ही है, तो आप क्या करें, हल्दी को डाल दें। तो हल्दी जो रहती है ना वो मतलब स्मेल बहुत ज़्यादा रहता है हल्दी का, तो वो स्मेल से हमारे चावलों में कीड़े नहीं लगते। तो हल्दी को डालें और अच्छी तरह से मिक्स कर ले और रख दे। मैंने थोड़ा सा चावल दिखाई हूँ, आप चाहे तो जो बड़ा मतलब कि चावल का हमारा जो भी बर्तन रहता है या फिर जो भी डब्बा रहता है, आप चावल के पूरे डब्बे में आप क्या करें, एक टेबल स्पून हल्दी को डाल कर रखें, तो आपके चावलों में कीड़े कभी भी नहीं लगेंगे। धन्यवाद।